आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विग्यान, भौतिक विग्यान और जी विग्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउनलोड करें तो हम इस रोग का नाम भी लिख लेते हैं, इससे क्या होता है एस के रिस्ता, तो लिख लेते हैं, एस के रिस्ता रोग होता है मानव में जिससे क्या होता है, स्टुडेंट्स आंत्र पत जो है, यह अवरुद हो जाता है और आंत्र को यह शतिगरस्त करता है तो students देख लेते हैं options की और option A दिया हुआ है वुचर एरिया ब्रैंक ओफटाई जो है यह है लसी का तंतर को परभावित करता है तो यहां हम लिख लेते हैं यह है लसी का तंतर को परभावित करेगा और मानों में यह हाथी पांव रोग के लिए उतरदाई होता है जबकि हमसे पूचा गया है आंतरपत से सबंदित रोग तो students यह हमारा जो option है क्या होगा गलत होगा option B दिया होए हमारे पास ascaris तो students यह ascaris है तो हमारा option B जो है बिलकुल सही उतर है ascaris जो है यह आंतरिय परजीवी है मुनशे की आंतर का परजीवी होता है और जो की आंतरिय पत को अवरुद कर देता है जब इनकी संख्या बढ़ जाती है तो ये आंत्रपत को भूद कर देता है और इसके अंडे जो है संकरमित्र व्यक्ति के मल के साथ बाहर निकलते हैं और स्टुडेंट संकरमन करते हैं तो हमारा option B जो है बिल्कुल सही उतर है option हमारे पास C दिया गया है epidermophyton जो है यह कवक वंश है students तो लिख लेते हैं यह एक कवक वंश है और इस वंश के जो सदस्य होते हैं जो कवक हैं यह मानव के अंदर तो अच्छा सबंदी रोग उत्पन करते हैं तो लिख लेते हैं यह क्या करते हैं तो अच्छा रोग उत्पन करते हैं जैसे कि दाद, खाज, खुजली उत्पन करते हैं students तो ये मारा जो option है क्या होगा गलत होगा option D क्या हुआ है माइक्रो स्पोरों, माइक्रो स्पोरों भी एक कवक वंच है और इसके सदसे भी क्या करते हैं तो अच्छा रोग उत्पन करते हैं तो ये भी मारा option जो है गलत होगा option B जो है दिल्कुल सही उत्तर है